जय हिंद प्यारे मित्रों, आपके अपने YouTube channel RRCLASSES में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम लोग सभी लोग जो है बात कर रहे थे Railway Alp के लिए जो CBT 2 का जो हमारा ट्रेड से एग्जाम होगा, CBT 2 के लिए जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जो है DRDO, DRDO, ISRO, SAIL, BARC और जो भी हमारे ऑल अदर टेक्निकल एग्जाम होते हैं उन टेक्निकल एग्जामों के लिए जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। आइए हम लोग जो है अपनी क्लास को जो है स्टार्ट करते हैं। तो पिछली क्लास में हमने जो है 25 क्वेश्चन तक जो है डिस्कशन किया था। एक क्वेश्चन को रिव्यू करेंगे, उसके बाद जो है हम लोग क्लास को जो है आगे कंटिन्यू करेंगे। तो क्वेश्चन था हमारा 25 नंबर क्वेश्चन है, बट्रेस चूड़ियों में एक फ्लैंक चूड़ी अक्ष के लंबवत तथा दूसरे कोण कितने कोण पर रखा जाता है। क्वेश्चन है हमारा, बट्रेस चूड़ी में एक फ्लैंक चूड़ी अक्ष के लंबवत तथा दूसरे, दूसरा कितने कोण पर रखा जाता है। ऑप्शन है A 30 degree, next option B 45 degree, next option है सी 90 डिग्री, नेक्स्ट ऑप्शन है डी 15 डिग्री। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 45 डिग्री जो है रखा जाता है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। बट्रेस चूड़ियों में एक फ्लैंक चूड़ी के अक्ष के लंबवत तथा दूसरा 45 डिग्री पर रखा जाता है। दूसरा क्या होता है कि जो कोण होता है वो कितने 45 डिग्री पर रखा जाता है। इस प्रकार की चूड़ियों का उपयोग वहां किया जाता है जहां एक ही दिशा में शक्ति पारेषण करना उपयोगी होता है। जहां पर हम लोग क्या करते हैं कि एक ही दिशा में जो है गति प्रारंभ की जाती है, एक, एक ही दिशा में जो है गति शक्ति दी जाती है, वहां पर हम लोग जो है इस चूड़ी का प्रयोग करते हैं, बट्रेस थ्रेड का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 26 नंबर क्वेश्चन है। यह इसरो टेक्नीशियन में पूछा हुआ क्वेश्चन है। मशीन औजारों को अग्रपेंच से बनाए जाते हैं। क्वेश्चन है 26 नंबर क्वेश्चन है, मशीन औजारों के अग्रपेंच डैश से बनाए जाते हैं। ऑप्शन है पश्चात चूड़ी, नेक्स्ट ऑप्शन है एकमी चूड़ी, नेक्स्ट ऑप्शन है वर्गाकार चूड़ी, नेक्स्ट ऑप्शन है आरांधित चूड़ी। इसका आरांधित, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एकमे चूड़ी। किसका बनाया जाता है? एकमे चूड़ी से जो है बनाया जाता है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, लीड स्क्रू भी कहते हैं, लीड स्क्रू भी जो है कहते हैं। इसके देखिए पॉइंट पर बात करते हैं। लेथ मशीन टूल के लीड स्क्रू, लेथ मशीन के टूल के लीड स्क्रू पर एक में चूड़ी कटी होती है। कौन सी चूड़ी हमारी कटी होती है? एक में चूड़ी कटी होती। इसका इंक्लूडेड कोण, जो लीड स्क्रू का जो इंक्लूडेड एंगल होता है लीड स्क्रू का कितना होता है हमारा 29 डिग्री जो है होता है। यह मजबूत चूड़ी मजबूत व सामर्थ्य होती है। यह जो चूड़ी होती है हमारी है मजबूत और सामर्थ्य, इसमें जो शक्ति होती है। लीड स्क्रू का प्रयोग लेथ मशीन पर चूड़ी काटने के लिए किया जाता है। लेथ मशीन पर जो लीड स्क्रू होती है, लीड स्क्रू का प्रयोग हम लोग किसके लिए करते हैं? चूड़ी काटने के लिए जो है प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा समलंब चूड़ी का रूप है? यह क्वेश्चन जो है इसरो टेक्नीशियन में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से में कौन समलंब चूड़ी का रूप है? ऑप्शन है एक में चूड़ी, नेक्स्ट ऑप्शन है पश्चात चूड़ी, नेक्स्ट ऑप्शन वर्म चूड़ी, नेक्स्ट ऑप्शन उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। इसके पॉइंट पर बात करते हैं। लंब चूड़ी, ट्रेपोजॉइडियल थ्रेड, ट्रेपोजॉइडियल थ्रेड इस चूड़ी का आकार समलंबाकार होता है। कैसा होता है? समलंबाकार होता है। यह भारी ड्यूटी चूड़ी, हैवी ड्यूटी थ्रेड होता है। ट्रेपोजॉइडियल जो थ्रेड होती है यह हैवी ड्यूटी थ्रेड होती है। इसका प्रयोग भारी व मजबूत कार्यों के लिए किया जाता है। ट्रेपोजॉइडियल थ्रेड का प्रयोग जो है भारी व मजबूत कार्यों के लिए किया जाता है, जैसे मशीनों के स्पिंडल, मशीनों के स्पिंडल में, लेथ के लीड स्क्रू में, वाइस स्पिंडल व कलाई प्रेस इत्यादि में जो है प्रयोग किया जाता है। समलंब चूड़ी, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? ट्रेपोजॉइडियल थ्रेड कहते हैं। है ट्रेपोजॉइडियल थ्रेड के अंतर्गत एकमे thread, buttress thread, sawtooth thread, worm thread तथा नकल थ्रेड आते हैं। ट्रेपोजॉइडियल थ्रेड के अंतर्गत इतने थ्रेड्स जो हमारे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंगूठी, अंगूठे और अंगुली के से किस नट को आसानी से संचालित किया जा सकता है? यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन हमारा 28 नंबर क्वेश्चन है, अंगूठे व और उंगली से, उंगली से किस नट को आसानी से संचालित किया जा सकता है? ऑप्शन है लॉक नट, नेक्स्ट ऑप्शन है डोमन nut, next option wing nut, next option capstan nut. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, wing nut. Wing nut को जो है अंगूठे और उंगली से सहायता से जो है आसानी से जो है संचालित किया जा सकता है। इसे खोला, खोल सकते हैं और जो है बंद कर सकते हैं, इस विंग नट को जो है कर सकते हैं। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं।
अंगूठे और उंगली से विंग नट को आसानी से संचालित किया जा सकता जाता है। आसानी से इसको हम लोग जो है खोल सकते हैं या बंद कर सकते हैं। विंग नट एक प्रकार का नट है। नट के दोनों ओर विंग बने होते हैं। क्या बने होते हैं? एक विंग बने होते हैं। जैसे ये विंग नट हमारा किस टाइप का होता है, ये मान लीजिए क्या है हमारा, ये ये इस प्रकार का जो हमारा विंग नट होता है। इसको जो है हम लोग क्या कर सकते हैं कि आसानी से जो है खोल सकते हैं, जिसकी सहायता से नट को बिना टूल से आसानी से टाइट या ढीला किया जा सकता है। किसी भी टूल की आवश्यकता नहीं पड़ती, टूल की बिना टूल के से ही हम लोग इसके नट को जो है टाइट या ढीला कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य थ्रेडेड फास्टनर का प्रकार नहीं है? क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य थ्रेडेड फास्टनर का प्रकार नहीं है? ऑप्शन है स्क्रू, नेक्स्ट ऑप्शन है नेल, नेक्स्ट ऑप्शन है नट, नेक्स्ट ऑप्शन है बोल्ट। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B nail. Nail जो है थ्रेडेड फास्टनर का प्रकार नहीं है। यह जो है क्वेश्चन जो हमारा आरआरबी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। स्क्रू नट और बोल्ट फास्टनर का प्रकार है। स्क्रू नट और बोल्ट जो है यह फास्टनर का प्रकार है। इसके द्वारा अस्थायी जोड़ा बनाया जाता है। किसके द्वारा? फास्टनर के द्वारा। फास्टनर के द्वारा क्या किया जाता है? अस्थायी जोड़ा बनाया जाता है। यह थ्रेडेड फास्टनर नहीं है, जो थ्रेडेड फास्टनर नहीं है। और नेल माइल्ड स्टील का बना होता है। नेल जो है हमारा किसका बना होता है? माइल्ड स्टील का बना होता है। इसका प्रयोग लकड़ी जैसे पदार्थों में घुसाकर जोड़ा बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक थ्रेड की शिखा और जड़ को जोड़ने वाली सतह को निम्न कहा जाता है। क्वेश्चन है, एक थ्रेड की शिखा और जड़ को जोड़ने वाली सतह को निम्न कहा जाता है। ऑप्शन है thread angle, next option flank, next option pitch, next option है थ्रेड की गहराई। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फ्लैंक कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्लैंक कहते हैं। एक थ्रेड की शिखा और जड़ को जोड़ने वाली सतह को निम्न में कहा जाता है, फ्लैंक जो है कहा जाता है। यह क्वेश्चन जो हमारा आरआरबी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। इसके देखिए पॉइंट पर बात करते हैं। फ्लैंक किसे कहते हैं? एक चूड़ी के शिखर, क्रेस्ट और जड़ रूट को जोड़ने वाली सतह को फ्लैंक कहा जाता है। किसे? थ्रेड में जो होती है क्रेस्ट और रूट को जोड़ने वाली सतह को फ्लैंक कहते हैं।
चूड़ी कोण थ्रेड एंगल, दो फ्लैंकों के बीच बने कोण को थ्रेडेड एंगल कहते हैं, थ्रेडेड एंगल कहते हैं। दो फ्लैंकों के बीच बने कोण को उसे हम लोग क्या कहते हैं, थ्रेडेड एंगल कहते हैं। पिच किसे कहते हैं? एक चूड़ी के शिखर क्रेस्ट से दूसरे चूड़ी के शिखर के बीच की दूरी को पिच कहलाती है। एक थ्रेड से दूसरे थ्रेड की जो शिखर होती है, क्रेस्ट होती है, के बीच की दूरी को हम लोग क्या कहते हैं, पिच कहते हैं। थ्रेड की गहराई, डेप्थ ऑफ थ्रेड, चूड़ी के शिखर क्रेस्ट से रूट जड़ तक की दूरी को थ्रेड की गहराई कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, पेंच जैक में किस प्रकार के धागे का उपयोग किया जाता है? क्वेश्चन है हमारा, पेंच जैक में जैक में किस प्रकार के धागे का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है नकल, नेक्स्ट ऑप्शन है एक में, नेक्स्ट ऑप्शन है बट्रेस, नेक्स्ट ऑप्शन है स्क्वायर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्क्वायर का प्रयोग किया जाता है। पेंच जैक में किस प्रकार के धागे का उपयोग किया जाता है? स्क्वायर धागे का जो है प्रयोग किया जाता है। यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी एएलपी में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। पैंच जैक, स्क्रू जैक, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, स्क्रू जैक, जिसे हम पेंच जैक। स्क्रू जैक का प्रयोग कम पास इफर्ट लगाकर अधिक भार उठाया जाता है। स्क्रू जैक का प्रयोग हम लोग क्या कहते हैं, कम प्रयास में प्रयोग, कम प्रयास में जो है लगातार लगाकर अधिक भार उठाया जाता है। यह एक उत्थापक मशीन है, इसमें वर्गाकार चूड़ी का प्रयोग किया जाता है। स्क्वायर थ्रेड का जो है प्रयोग किया जाता है। स्क्वायर थ्रेड, स्क्वायर थ्रेड में घर्षण बहुत कम होता है। स्क्वायर थ्रेड में जो है हमारा क्या होता है कि घर्षण बहुत कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रेलगाड़ी के कैरेज युग्म कपलिंग में थ्रेड का इस्तेमाल किया जाता है। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, रेलगाड़ी के कैरेज युग्मन कपलिंग, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, कपलिंग में थ्रेड इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन है स्क्वायर एक में, नेक्स्ट ऑप्शन है स्क्वायर, नेक्स्ट ऑप्शन है बट्रेस, नेक्स्ट ऑप्शन है नकल। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नकल थ्रेड का जो है प्रयोग किया जाता है। यह क्वेश्चन जो है आरआरबी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन हमारा थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, रेलगाड़ी के कैरिज युग्मन कपलिंग में थ्रेड का इस्तेमाल किया जाता है, इसका नकल थ्रेड का जो है इस्तेमाल किया जाता है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं हम। रेलगाड़ियों के कैरिज कपलिंग में नकल थ्रेड का प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार के थ्रेड के रूट व क्रस्ट अर्धगोलाकार होते हैं। रूट और क्रस्ट कैसे होते हैं? अर्धगोलाकार होते हैं। ये थ्रेड रोल करके बनाए जाते हैं। नकल थ्रेड को जो हम लोग किसके, नकल थ्रेड को हम लोग क्या करते हैं, रोल करके बनाया जाता है, क्योंकि रोल करती हुई चूड़ी टेल की अपेक्षा अधिक मजबूत होती है। इसमें चूड़ी की गहराई 0.25 पिच, रूट और क्रेस्ट की गहराई 0.25 पिच होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 35 नंबर क्वेश्चन है, किसी थ्रेड के शीर्ष क्रेस्ट एवं रूट को जोड़ने वाली सतह को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन है हमारा, किसी थ्रेड के शीर्ष क्रेस्ट व रूट को जोड़ने वाली सतह को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है थ्रेड कोण, next option flank, next option pitch, next option है थ्रेड की गहराई। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, फ्लैंक कहते हैं। क्रेस्ट और रूट को जोड़ने वा, जोड़ने वाली सतह को क्या कहते हैं? फ्लैंक कहते हैं। यह क्वेश्चन जो हमारा आरआरबी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं, किसी थ्रेड के क्रेस्ट व रूट को जोड़ने वाली सतह को फ्लैंक कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्लैंक। किसी थ्रेड के क्रेस्ट व रूट को जोड़ने वाली सतह को फ्लैंक कहते हैं। स्क्रू थ्रेड पर किसी चूड़ी के एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर उसी के अनुरूप बिंदु की दूरी को, को अक्ष के समानांतर मापी जाए तो वह माप चूड़ी की पिच कहलाती है। क्या कहलाती है? चूड़ी की पिच कहलाती है। स्क्रू थ्रेड के क्रेस्ट और रूट के बीच की, की लंबवत माप चूड़ी की गहराई कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 34 नंबर क्वेश्चन है, अक्ष के सापेक्ष सामान्य रूप से मापी गई थ्रेड के क्रेस्ट और रूट के बीच की दूरी को कहा जाता है। क्वेश्चन हमारा, अक्ष के सापेक्ष सामान्य रूप से मापी गई थ्रेड के क्रेस्ट, थ्रेड के क्रेस्ट और रूट के बीच की दूरी को कहा जाता है। ऑप्शन है पिच व्यास, नेक्स्ट ऑप्शन थ्रेड की गहराई, नेक्स्ट ऑप्शन थ्रेड की मोटाई, नेक्स्ट ऑप्शन छोटा छोटा या माइनर व्यास। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A B, sorry B, thread की गहराई। यह क्वेश्चन जो है हमारा आरआरबी एएलपी में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। स्क्रू थ्रेड में अक्ष के सापेक्ष सामान्य या लंब रूप में मापी गई थ्रेड के क्रेस्ट और रूट के बीच की दूरी को चूड़ी की गहराई कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 35 नंबर क्वेश्चन है, एकल आरंभिक चूड़ी की तुलना में बहुत आरंभिक चूड़ी ने। क्वेश्चन है हमारा, एक कल आरंभिक चूड़ी की तुलना में बहुत आरंभिक चूड़ी। ऑप्शन है एकल घूर्णन के लिए निम्न अग्रहण, नेक्स्ट ऑप्शन कम धारक क्षेत्र, नेक्स्ट ऑप्शन उच्च घर्षण, नेक्स्ट ऑप्शन कम शक्ति क्षति। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एकल घूर्णन के लिए निम्न अपग्रहण। यह क्वेश्चन जो हमारा इसरो टेक्नीशियन में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। चूड़ियां एकल आरंभ या सिंगल स्टार्ट तथा बहु आरंभ या मल्टी स्टार्ट वाली होती हैं। सिंगल स्टार्ट चूड़ी की दशा में केवल एक चूड़ी होती है, जो सिंगल थ्रेड होती है उसमें एक चूड़ी होती है, जबकि बहु आरंभ या मल्टी स्टार्ट में दो या अधिक चूड़ियां होती हैं। मल्टी स्टार्ट चूड़ियों का उपयोग थोड़े घुमाव से अधिक दूरी तक तय करने के लिए किया जाता है। एकल स्टार्ट चूड़ी की तुलना में मल्टी स्टार्ट चूड़ी में कम शक्ति हानि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, द्वि आरंभ पेंच में सीसा है। क्वेश्चन है हमारा, द्वि आरंभ पेंच में सीसा है। ऑप्शन है पिच का आधा, नेक्स्ट ऑप्शन पिच का समान, नेक्स्ट ऑप्शन पिच का दुगुना, नेक्स्ट ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पिच के दुगना। किसके? पिच के दुगना होती है। यह क्वेश्चन जो हमारा इसरो टेक्नीशियन में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए इसके पॉइंट पर बात करते हैं। एक चूड़ी पर किसी बिंदु और उसके पास वाली चूड़ी पर संगत बिंदुओं के बीच की अक्षीय दूरी को चूड़ी की पिच कहते हैं। क्या कहते हैं? चूड़ी की पिच कहते हैं। कहते हैं स्क्रू के एक घुमाव में उसके द्वारा चली गई दूरी लीड कहलाती है। क्या कहलाती है? लीड कहलाती है। एकल चूड़ी की दशा में लीड पिच के बराबर होती है। किसके? पिच के बराबर होती है। परंतु द्विआरंभ, त्रिआरंभ आदि चूड़ियों की दशा में लीड उनकी पिच की क्रमशः दुगनी या तिगुनी होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन यह क्वेश्चन जो है हमारा इसरो टेक्नीशियन में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्रैंक पेंच का एक प्रकार है। क्वेश्चन है क्रैंक पेंच का एक प्रकार है। ऑप्शन है वर्ग पेंच, नेक्स्ट ऑप्शन बी पेंच, नेक्स्ट ऑप्शन संशोधित वर्ग पेंच, नेक्स्ट ऑप्शन समलंबी पेंच। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, समलंबी पेंच। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, एक आईएसओ मीट्रिक पेंच में पेंच पी के संबंध में बाह्य पेंच की गहराई है। क्या है? बाह्य पेंच की गहराई है।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 0.61343 पी जो है होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question हमारा 39 नंबर क्वेश्चन है, पावर हेक्सा ब्लेड में पिच का मतलब है, पावर हेक्सा में पिच, हेक्सा ब्लेड में पिच का मतलब है, पिच का मतलब है, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C number of teeth pitch प्रति दांत, दंत की संख्या, दांतों की संख्या प्रति 25 मिलीमीटर लंबाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, मानक पाइप फिटिंग ऐसे थ्रेड से युक्त है जो कि अनुरूप है। क्वेश्चन हमारा मानक पाइप फिटिंग ऐसे थ्रेड से युक्त है जो कि, जो कि अनुरूप है। ऑप्शन है बी ए, नेक्स्ट ऑप्शन है B S W, next option B S P, next option metric. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C B S P thread से जो है, है पाइप से जो है संबंधित है। यह क्वेश्चन जो है इसरो टेक्नीशियन में जो है पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।